Welcome to this video students. In this video we are going to do exercise number 5.2 question number 19 and 20. तो यहाँ पे हम शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 19 से। क्वेश्चन पढ़ते हैं। Subba Rao started work in 1995 at 5000 annual salary. कोई पर्सन का नाम दिया यहाँ पे Subba Rao, उसने 1995 में अपनी जॉब स्टार्ट की, ठीक है, और उसकी सैलरी क्या थी, 5000 एनुअल सैलरी थी, मतलब उसको पूरे साल काम करने के 5000 रुपीज़ मिलते थे। Okay, next, and receives 200 increment every year. फिर क्या होता था कि हर साल जब उसका एक साल ख़त्म हो जाता था तब उसको 200 रुपये का इंक्रीमेंट दिया जाता था, ठीक है। तो in which year did his income will be 7000। तो अब ऐसा क्वेश्चन पूछा है कि अब कित-, कौन से साल में उसकी सैलरी 7000 हो जाएगी। तो सबसे पहले हम यहाँ पे चेक करते हैं कि क्या ये जो कंडीशन हमें दी है, सिचुएशन हमें दी है, वो क्या एक Arithmetic progression फॉर्म कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो यहाँ पे हम चेक करते हैं, उसने पहले नाइनटीन नाइनटी, अ, 1995 में ज्वाइन किया, ठीक है, उसकी पूरे साल की सैलरी कितनी थी, 5000 रुपीज़। ओके, अब नेक्स्ट क्या होगा कि जो 1995 में उसने पूरा काम कर दिया, ठीक है, तो उसको कितना मिला, 5000 रुपीज़ मिला एक साल का। अब क्या होगा, जब नेक्स्ट ईयर वो काम करेगी ना, तो अब नेक्स्ट ईयर उसको 200 रुपये का इंक्रीमेंट मिलेगा, तो नेक्स्ट ईयर के लिए उसको दिया जाएगा 5200, ठीक है, 200 रुपये का उसको इंक्रीमेंट दिया। फिर क्या होगा, अब देखो ये जो इंक्रीमेंट है ना वो एवरी ईयर है, ठीक है, मतलब कि इस ये साल खत्म हो जाएगा, उसके बाद नेक्स्ट ईयर के लिए उसको वापस 200 रुपये का इंक्रीमेंट मिलेगा, तो उसको नेक्स्ट ईयर कितना मिलेगा, 5400 मिलेगा। अब ये साल खत्म हो जाए उसके बाद नेक्स्ट ईयर अगर वो काम करती है तो उसको कितना वापस 200 रुपये का इंक्रीमेंट मिलता है, तो 5600 रुपीज़ मिलते हैं। तो यहाँ पे इस नंबर्स को आप ऑब्जर्व करोगे तो आपको पता चलेगा कि हर बार क्या हो रहा है, 200 200 इंक्रीज हो रहा है। तो ये एक Arithmetic progression फॉर्म करती है, ठीक है। तो इसको हम Arithmetic progression के जो रूल्स होते हैं, उसके जो फॉर्मूलाज होते हैं, उसको यूज़ करके सॉल्व कर सकते हैं। ओके, तो लिखना कैसे है वो यहाँ पे आप अच्छे से देख लो। इस तरीके से लिख देंगे, salary of Subba Rao, salary of Subba Rao in first year, ठीक है, फर्स्ट ईयर में उसकी सैलरी कितनी थी, 5000। इन सेकेंड ईयर उसकी सैलरी 200 रुपये इंक्रीज हो जाएगी, तो 5000 प्लस 200 इंक्रीज होगा तो बन जाएगी 5200। और इन थर्ड ईयर कितनी हो जाएगी, 5200 थी, वापस उसकी 200 रुपीज़ इंक्रीज होगी तो उसकी सैलरी थर्ड ईयर में हो जाएगी 5400। तो यहाँ पे हम लिख देंगे सीरीज फॉर्म्ड, सीरीज फॉर्म, यहाँ पे एक सीरीज बन रही है और वो सीरीज कौन सी बन रही है, 5000, 5200, 5400, ठीक है, और डैश डैश डैश। अब क्या हो रहा है, अब क्वेश्चन ऐसा पूछा है कि in which year his income will be 7000 rupees, ठीक है, कि कौन से साल में उसकी इनकम 7000 हो जाएगी। जैसे पहले 5000 थी, दो सौ रुपये इंक्रीज होकर 5200 हो गई, वापस 200 इंक्रीज होकर 5400 हो गई, इंक्रीज होती जाएगी होती जाएगी होती जाएगी और कुछ साल बाद उसकी सैलरी कितनी हो जाएगी, 7000 रुपीज़, ठीक है। अब यहाँ पे ना हमें पता नहीं कि वो कितने साल बाद उसकी सैलरी जो है वो 7000 रुपीज़ हो जाएगी, तो हम ऐसा सपोज कर लेंगे कि उसकी जो सैलरी वो एनथ ईयर के बाद 7000 हो जाएगी। तो हमारा यहाँ ए एन कितना मिल जाएगा, 7000, ठीक है। हम ए एन ले लेंगे 7000 और उसका यूज़ करके हम एन फाइंड कर लेंगे, और एन फाइंड कर लेंगे तो हमें पता चल जाएगा कि वो कौन सा ईयर है जिसमें उसकी सैलरी 7000 होगी। तो यहाँ पे ए एन ले लेंगे 7000, ठीक है, और इस सीरीज़ को देख के ए कितना हो जाएगा 5000 और डी कितना हो जाएगा 5200 minus 5000 is equal to 200, D मिल जाएगा 200। यहाँ पे हमें फाइंड करना है एन, तीन चीज़ें दी है, चौथी चीज़ फाइंड करनी है, ये वाला फॉर्मूला रख देंगे, A N is equal to A plus N minus one D. यहाँ पे A N five thousand, sorry A N हमें कितना लिया 7000, ठीक है, ए कितना था यहाँ 5000 प्लस एन माइनस वन, यहाँ पे एन फाइंड करना है तो उसको ऐसे ही रहने देंगे एन माइनस वन और डी कितना है 200, ठीक है। यहाँ पे एन फाइंड करना है तो सबसे पहले इस टर्म को हम कुछ नहीं करेंगे, इस टर्म के साथ जो भी प्लस माइनस में जुड़ा है उसको सबसे पहले हम सामने ट्रांसफर करेंगे। तो यहाँ 5000 प्लस से जुड़ा है, इससे ट्रांसफर कर देंगे तो 5000 प्लस था तो बन जाएगा माइनस फाइव थाउजेंड और यहाँ पे आएगा n minus one into two hundred. Okay, seven thousand minus five thousand हो जाएगा two thousand is equal to n minus one into two hundred और यहाँ पे एन माइनस वन फाइंड करना है तो ये वाला 200 उसके साथ मल्टीप्लिकेशन में जुड़ा है वो जाएगा डिवीज़न में, तो यहाँ पे two thousand divide by two hundred is equal to n minus one, zero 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 cut हो जाएगा एंड ट्वेंटी बाई टू होता है ten is equal to n minus one. तो यहाँ पे एन क्या हो जाएगा माइनस वन है तो इस साइड जाएगा तो प्लस वन हो जाएगा और टेन प्लस वन हो जाएगा इलेवन, ठीक है। तो एन हो गया इलेवन, उसका मतलब हुआ कि ये इलेवेंथ ईयर के बाद उसकी सैलरी कितनी हो जाएगी 7000 हो जाएगी। तो यहाँ पे लिख देंगे in eleventh year his salary will be 7000। Okay, यहाँ पे क्वेश्चन ऐसा पूछा था कि कौन से साल में उसकी सैलरी 7000 हो जाएगी। फर्स्ट फर्स्ट ईयर में इतनी, सेकंड में इतनी, थर्ड में इतनी, ऐसे बढ़ती जाएगी बढ़ती जाएगी और इलेवेंथ ईयर जब आएगा तब उसकी सैलरी कितनी हो जाएगी, सेवेंथ ईयर हो जाएगी। ठीक है, अगर आपको यहाँ ईयर फाइंड करना हो तो भी आप फाइंड कर सकते हो। जैसे यहाँ फर्स्ट ईयर मतलब क्या था, 1995। ठीक है, सेकेंड ईयर में क्या आएगा, 1996। अब सेकेंड ईयर में हम क्या ऐड करेंगे, तो एक ऐड करेंगे तो 96 होगा। ठीक है, थर्ड ईयर में क्या होगा, 1997। तो अगर थर्ड ईयर के लिए हमें ईयर फाइंड करना है तो हमें 2 ऐड करना है 1995 में। ठीक है, तो हमें 97 मिलेगा। तो यहाँ पे जब इलेवेंथ ईयर के लिए जब हम फाइंड करेंगे ना, तो हम क्या करना होगा, 10 ऐड करना होगा 1995 में, तो कौन सा ईयर मिलेगा हमें, 2005। ठीक है, टू, 2005 में उसकी सैलरी कितनी होगी, 7000 रुपीज़। ठीक है, यहाँ पे मैं ईयर नहीं पूछा, इसे हमें ऐसा पूछा है कि कौन से साल में, मतलब वो कौन सा साल होगा, दसवां, बारहवां, पंद्रहवां। तो यहाँ पे हमें यहाँ तक अगर हम आंसर लिखते हैं तो भी हमारा आंसर राइट होगा। ठीक है, लेकिन एमसीक्यू के लिए अगर यहाँ पे ईयर पूछा जाता है तो इस तरीके से आप अपना कॉमन सेंस यूज़ करके भी फाइंड कर सकते हो कि फर्स्ट ईयर मतलब 1995, सेकेंड ईयर मतलब 1996, थर्ड ईयर मतलब 1997, इस तरीके से गिन के भी आप कर सकते हो। ओके, तो यहाँ पे हमारा क्वेश्चन नंबर 19 खत्म होता है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 20 की तरफ। ठीक है, क्वेश्चन देखते हैं। Ramkali saved rupees 5 in the first week. ठीक है, जो यहाँ पे पर्सन दिया है रामकली, वो क्या कर रही है, फर्स्ट वीक के अंदर 5 रुपीज़ का उसने सेविंग किया। ओके, अब वो क्या कर रही है, इंक्रीज हर वीकली सेविंग। अब वो जो सेविंग है वो ऐसा नहीं करेगी कि हर वीक पाँच पाँच रुपये बचाएगी, बल्कि उस सेविंग को वो बढ़ा दी जाएगी। ठीक है, कि इस पहले वीक में उसने 5 रुपये सेविंग किया है, तो सेकेंड वीक में वो 5 रुपये से ज़्यादा, कितना ज़्यादा करेगी, 1.75 रुपीज़ जितना ज़्यादा सेविंग करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले लिख देते हैं saving of Ramkali, saving of Ramkali. ठीक है, यहाँ इंग्लिश का रूल देखें तो यहाँ पे कैपिटल आर आना चाहिए। In first week, first week में उसने कितना सेविंग किया, 5 रुपीज़। अब देखो इन सेकेंड वीक में ना उसका जो सेविंग है वो क्या कर रही है, इन सेकेंड वीक उसका सेविंग जो 5 रुपीज़ था उसको इंक्रीज कर रही है। कितना इंक्रीज कर रही है, 1.75। तो ये क्या हो जाएगा, देखो यहाँ ऐड करने के लिए पॉइंट के बाद 2 डिजिट है, लेकिन यहाँ पे पॉइंट के बाद कोई भी डिजिट नहीं है, तो उसको हम 2 डिजिट लगा देते हैं 0 0, और फिर 1.75 को ऐड करते हैं Five zero plus seven seven point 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 five plus one six. तो उसकी सेकेंड वीक वो कितना इंक्रीज सेविंग करेगी, six point seventy five rupees का सेविंग करेगी, ठीक है। अब यहाँ पे क्या लिखा है, increase her weekly saving by one point seventy five, मतलब वो हर वीक ना अपना जो सेविंग है वो वन पॉइंट सेवेंटी फाइव से इंक्रीज करती जाएगी। तो फिर थर्ड वीक में उसका सेविंग क्या हो जाएगा, इन थर्ड वीक, ठीक है, सिक्स पॉइंट सेवेंटी फाइव में भी वो फिर वन पॉइंट सेवन फाइव ऐड कर देगी। पॉइंट के बाद कितने डिजिट है, दो, पॉइंट के बाद कितने डिजिट है, दो, डायरेक्ट ऐड कर सकते हैं। Six point seven five, one point seven five, five plus five ten, carry one, seven plus seven fourteen plus one fifteen, carry one, point point point, six plus one seven plus one eight. तो थर्ड वीक में उसका सेविंग कितना हो जाएगा, एट पॉइंट फिफ्टी, ठीक है। यहाँ पे आपको ये सिचुएशन देख के पता चल रहा होगा कि एक Arithmetic progression फॉर्म कर रही है, क्योंकि उसकी सेविंग इंक्रीज हो रही है one point seventy five rupees से हर वीक के लिए, ठीक है। तो हर बार हर बार कितना इंक्रीज होगा, वन पॉइंट सेवन फाइव। तो ये एक Arithmetic progression फॉर्म करेगा, ओके। अब ऐसा पूछा कि एंथ वीक में उसकी जो सेविंग है वो इतनी हो रही है, ठीक है। वो एंथ वीक कौन सा होगा हमें पता नहीं है, वो पांचवा वीक भी हो सकता है, सेवेंथ वीक भी हो सकता है, नाइन्थ वीक भी हो सकता है, हमें पता नहीं है। तो हमने क्या लिया, एंथ वीक। एंथ वीक में हमें सेविंग पता है ट्वेंटी पॉइंट सेवेंटी फाइव, तो हम क्या ले लेंगे, A N is equal to twenty point seventy five ले लेंगे, ठीक है। यहाँ पे ए पी कौन सी फॉर्म हो रही है, तो यहाँ पे हम ए पी लिख देते हैं फाइव, फिर सेकेंड वीक में कितना हुआ सिक्स पॉइंट सेवन फाइव और थर्ड वीक में कितना हुआ एट पॉइंट फिफ्टी। इस तरीके से बढ़ती जाएगी और एक वीक ऐसा आएगा जहाँ पे उसकी सेविंग हो जाएगी ट्वेंटी पॉइंट सेवेंटी फाइव। अब वो कौन सा वीक है हमें पता नहीं है, तो हमने क्या ले लिया, एंथ वीक। अब एंथ वीक लिया तो हमारा ए एन क्या हो जाएगा, ट्वेंटी पॉइंट सेवेंटी फाइव, ए क्या मिलेगा यहाँ से फाइव, और डी हर बार कितना इंक्रीज हो रहा है वन पॉइंट सेवन फाइव, तो यहाँ हमें डायरेक्ट डी लिख दे तो भी चलेगा, ठीक है। नेक्स्ट हम क्या करेंगे, ये वाला फॉर्मूला रख देंगे, A N is equal to A plus N minus one D, और ए एन यहाँ पे दिया है ट्वेंटी पॉइंट सेवेंटी फाइव, ए है ए हमारा यहाँ पे है फाइव, और एन हमें फाइंड करना है तो उसको एन माइनस वन रहने देंगे, और डी हमें दिया है वन पॉइंट सेवन फाइव, ओके। सबसे पहले यहाँ एन फाइंड करना है तो इस टर्म में हम कुछ नहीं करेंगे, इस फाइव को यहाँ माइनस में जाने देंगे, तो ट्वेंटी पॉइंट सेवन फाइव और minus five is equal to N minus one into one point seven five, ठीक है। इसका सब्ट्रैक्शन करते हैं, ट्वेंटी में से फाइव चला जाएगा तो बचेगा fifteen point seventy five is equal to N minus one into one point seventy five, ठीक है। यहाँ एन माइनस वन फाइंड करना है तो ये वन पॉइंट सेवेंटी फाइव इसके साथ मल्टीप्लिकेशन में जुड़ा है तो ये जाएगा डिवीज़न में, तो 15.75 1.75 is equal to n minus one. अब यहाँ पे देखो फ्रैक्शन है, ठीक है, ऊपर जो चीज़ करते हैं वही चीज़ हमें नीचे करनी है। तो ऊपर हम क्या करेंगे, इस पॉइंट को दो बार आगे ले लेंगे, वन टू, तो ये क्या बन जाएगा वन फाइव सेवन फाइव। अगर वैसा ही हम नीचे करें, इसको दो बार आगे ले जाओ वन टू, तो ये क्या बन जाएगा one seventy five is equal to n minus one. ठीक है, ये चीज़ आपको अच्छे से, ये वाला स्टेप अच्छे से समझना है, बाकी पूरा सम एकदम ईजी है। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पे अगर हम इसको डिवाइड करते हैं वन फाइव सेवन फाइव को, तो हमारा आंसर आएगा नाइन। ठीक है, अगर वन फाइव सेवन फाइव को अगर हम वन सेवेंटी फाइव से डिवाइड करते हैं तो नाइन आंसर आता है। वो डिवीजन करके भी आप चेक कर सकते हो, is equal to n minus one. और यहाँ पे एन फाइंड करना है तो माइनस वन इस साइड आएगा तो प्लस बन जाएगा, nine plus one is equal to n, तो एन कितना हो जाएगा टेन। ठीक है, यहाँ पे एन मिल गया टेन, मतलब कि टेंथ वीक में जो उसकी सेविंग होगी ना वो in tenth week her saving will be her saving will be 20.75। बहुत ही अच्छा एग्जांपल है। देखो यहाँ पे उसने फर्स्ट वीक में अ, सिर्फ one point, sorry, five rupees का ही सेविंग किया था, ठीक है, लेकिन उसने क्या किया कि हर वीक कुछ इंक्रीज करते गई, हर वीक उसने क्या किया 1.75, बहुत ही छोटा अमाउंट है वो इंक्रीज कर दी गई। लेकिन क्या हुआ कि 10 वीक के बाद उसकी सैलरी 20 रुपीज़, ठीक है, एक वीक की सेविंग 20 रुपीज़ हो गई है यहाँ पे। ओके, तो यहाँ पे हमारा क्वेश्चन नंबर 20 भी खत्म होता है।
Okay, that's it for today students. अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करना मत भूलना, और यहाँ पे स्क्रीन पे आपको मेरी फोटो दिख रही होगी जिस पे क्लिक करके आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। और स्क्रीन पे दूसरे दिखाए गए वीडियोस है जिसमें से आप इस चैप्टर के रिलेटेड कुछ बुक के क्वेश्चंस और कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी देख सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।